दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है agri masti यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप इस वीडियो के थंबनेल पे देख रहे हैं, लिखा हुआ है bsc agriculture वालों के लिए रिजल्ट को लेकर के बड़ी अपडेट, और ठीक उसके नीचे में जो लिखा हुआ है उसको तो सभी छात्रों को ज़रूर जानना चाहिए। अब बैक लगने का डर खत्म, सभी छात्र होंगे पास। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। जिन छात्रों ने अभी हाल ही में ऑड सेमेस्टर जैसे पहला, तीसरा और पांचवा जैसे सेमेस्टर की परीक्षाएं दी है, bsc agriculture तथा एमएससी एग्रीकल्चर में भी जो पहला और तीसरा सेमेस्टर का परीक्षा हुआ है, इनमें जो छात्र हैं फेल कम होंगे या फिर बैक उनका कम लगेगा और मोस्टली छात्रों को पास कर दिया जाएगा। मैं वीडियो में आपको प्रूफ के साथ सब कुछ बताऊंगा कि bsc ag वालों के लिए रिजल्ट से संबंधित क्या नई अपडेट है और क्यों सभी छात्र पास हो जाएंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि bsc agriculture तथा एमएससी एग्रीकल्चर वालों का जो रिजल्ट से संबंधित बड़ी अपडेट है वो ये है कि bsc agriculture तथा एमएससी एग्रीकल्चर वालों का रिजल्ट मई महीने के आखिरी सप्ताह से लेकर के जून महीने के प्रथम सप्ताह तक आएगी। और ऐसा मैं इस आधार पे कह सकता हूं क्योंकि यूनिवर्सिटी की यही पॉलिसी रही है, जब पहले पेपर सब्जेक्टिव हुआ करते थे तो यही पॉलिसी अपनाई जाती थी और इस बार भी पेपर सब्जेक्टिव ही हुए हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी यूनिवर्सिटी ने कुछ दिन पहले बताई थी कि परीक्षाएं जून में कराई जाएंगी, जून के आखिरी सप्ताह में कराई जाएंगी। और आप लोगों ने इस बात को गौर किया होगा कभी ना कभी कि पेपर होने के ठीक पंद्रह दिन या दस दिन या बीस दिन पहले रिजल्ट आ जाती है। अब यूनिवर्सिटी का तो यह पहला डेट है कि जून के आखिरी सप्ताह में परीक्षाएं शुरू कर दी जाएंगी, लेकिन डेट एक दो बार जरूर बढ़ेगा। इसके अकॉर्डिंग आप कह सकते हैं कि मई के आखिरी सप्ताह तक bsc agriculture और एमएससी एग्रीकल्चर वालों का रिजल्ट आ जाएगा, या तो जून के प्रथम सप्ताह में रिजल्ट आना तय है। मैं इसका गारंटी करता हूं। अतः मैं आपको बता दूं कि जो भी छात्रों के मन में सवाल घूम रहा था कि भाई परीक्षा तो हो गया, रिजल्ट कब तक आएगा, तो इस सवाल का यही जवाब हुआ कि आपका रिजल्ट जो है मई के आखिरी सप्ताह से लेकर के जून के प्रथम सप्ताह तक आ जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं बैक लगने का डर खत्म, सभी छात्र होंगे पास, ऐसा क्यों? तो मैं आपको बता दे रहा हूं क्योंकि इसके पहले पेपर ऑब्जेक्टिव हुआ करते थे और इस बार पेपर सब्जेक्टिव हुआ है। अब इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि जैसे पढ़ने के लिए छात्रों का टाइम नहीं मिला, यानी जो भी छात्र परीक्षा दिए हैं हाल ही में, तो छात्रों को पढ़ने के लिए पर्याप्त समय नहीं मिला है। इसलिए यूनिवर्सिटी के सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि जो इस बार जितने भी छात्र परीक्षा में शामिल हुए थे उनका रिजल्ट एवरेज रहने वाला है। यानी दोस्तों रिजल्ट जो है इस बार एवरेज रहने वाला है। मोस्टली छात्र पास कर दिए जाएंगे और बैक उसी छात्र का लगेगा जो बिल्कुल जीरो बटा सन्नाटा होगा। जो भी छात्र कुछ ना कुछ लिख दिए होंगे उनको इस बार पास कर दिया जाएगा। और ऐसा इसलिए क्योंकि यूनिवर्सिटी भी जानती है कि छात्रों को कम समय मिली थी तैयारी करने के लिए और पेपर सब्जेक्टिव था और पेपर दो घंटे का ही था, अतः इस बार मोस्टली छात्रों को पास कर दिया जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में घूम रहे दो सवाल कि नंबर कैसे आएंगे, क्या हम पास होंगे या क्या बैक लगेगा या फिर रिजल्ट कब तक आएगा, इन दोनों सवाल को हमने क्लियर कर दिया होगा। तो इसी तरह के वीडियो लगातार देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़े। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय किसान और जय कृषि विज्ञान।